इस वक्ते हम लोग यूपी हात्रस के बूलगड़ी गाउं में मौझूद है जहां एक बहुत ही हॉरिफिक आपको कह सकते हैं एक बहुत ही दर्दनी है घटना ने अंजाम लिया था करीब 15 दिन पहले एक लड़की का यहां उस लड़की ने जो बयान दिया है इसमें लड़की की बॉड़ी को लाया गया पिता और भाई थे जो उनकी माता जी थी उनका सिर्फ एक ही पुलिस से एक ही सिर्फ एक डिमांड थी कि आप एक आखरी बार हमको अपनी लड़की को घर ले जाने दीजे जो लास्ट राइट्स होते हैं वो हमको पफॉर्म करन दीजे एक आखरी बार हमें अपनी बेटी को छूने दीजे हमें हाथ लगाने दीजे हमारे सामने UP पुलिस ऑफिशल्स और UP पुलिस ने पूरी फैमली को अंदर बंत किया अपने घर के अंदर बैरिकेट किया डंडे लेकर सब पुलिस खड़े हो गए और इस वक्त पे जो बिना किसी परिवार के सदस्य की प्रेजन्स के बिना यहां पर बॉडी को लेकर आई और बॉडी को जला दिया फैमिली के परमीशन के बिना फैमिली प्रेजन्स के बिना लड़की की हातरस की जो रेप विक्टिम है उनकी बॉडी को यहां लाया गया और आप मेरे पीछे देख सकते हैं मैं एक बार क्यामरा परसन वकार को भी कहूंगी कि दिखाएं कि ये जो जल रहा है ये लड़की की बॉड़ी है सिर्फ एक ही मांग थी फैमली की माता पिता की की एक बार चाहे 15 मिनिट के लिए सही आप एक बार बॉड़ी को घर पे आने दे हमको एक बार उनका आखरी बार हमारी बेटी की शकल देखने दे आखरी बार हमारी बेटी को चूने दे पुलिस ने नहीं उनकी बात मानी और अभी फोर्सफुली बॉड़ी को लाके आप देख सकते हैं बॉड़ी पीछे जल रही है सभी जो इस गाउं के जो लोग हैं सभी बहुत गुस्से में और सभी ने सभी को घर के अंदर बंद कर दिया गया ना लड़की के पिता जी ना लड़की के भाई ना लड़की की माता जी यहां कोई भी कोई भी नहीं थी पुलिस इस बॉड़ी को यहां लई और यहां जबरदस्ती जबरन इस बॉड़ी को जला अगर पुलिस ने अक्षन लिया होता तो इतना जो इस तरीकी की दुरघटना हुई है शायद उसको बचा सकते थे शायद झाल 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 झाल